योगी सरकार का एक्शन बिजली विभाग में भी नजर आने लगा है। यूपी पावर कॉरपोरेशन के MD A.P. Mishra ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। A.P. Mishra की पिछली अखिलेश सरकार में करीबी अफसरों में गिनती होती थी। A.P. Mishra को रिटायरमेंट के बाद 3 बार उनका सेवा विस्तार किया गया था। साल 2012 से वो यूपी पावर कॉरपोरेशन के MD के पद पर तैनात थे। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने ऊर्जा विभाग के प्रमुख सचिव संजय अग्रवाल को तमाम फाइलों के साथ तलब किया है। सूत्रों के मुताबिक सीएम ने कॉरपोरेशन से जुड़ी कई अहम फाइलों को भी मंगवाया है। अनुराग चड्ढा हमारे संवाददाता हमारे साथ हैं। अनुराग, A.P. Mishra के रिजाइन करने के बाद क्या हालात बनेंगे और जो फाइलें मंगवाई हैं सीएम ने, अब क्या आगे उम्मीद जग रही है?
देखिए जीत, A.P. Mishra को इस बारे में बखूबी मालूम था कि जो नई सरकार है उसका एजेंडा क्या है और अब वो एक्शन करने का उनका तरीका क्या है। तो उसके बाद सबसे पहले जब मुख्यमंत्री योगी ने संजय अग्रवाल को बुलाया और पावर और जो गैस बेस्ड सब स्टेशन थे उनकी फाइल मंगवाई। दरअसल कई प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनकी जो लागत है वो 500 करोड़ थी, लेकिन उनकी लागत 1000 करोड़ तक कर दी गई। तो ये सब सवाल जब पूछे गए तो उसके बाद संजय अग्रवाल ने A.P. Mishra का नाम लिया और A.P. Mishra तक ये बात पहुंच गई थी कि अब जो जांच का दायरा है वो A.P. Mishra तक पहुंचेगा। इसके अलावा A.P. Mishra की अगर हम बात करें तो पहले जो ट्रांसफार्मर था, एक्यूरेट कंपनी जो कि बड़े स्तर पर ट्रांसफार्मर बनाती है, तो उसमें भी गड़बड़ी का आरोप था। उसमें A.P. Mishra के ऊपर तमाम तरह के सवाल खड़े हुए थे, लेकिन उसके बावजूद चाहे बसपा की सरकार हो या समाजवादी पार्टी की सरकार हो, उन पर कृपा बरसती रही थी।
जी,
रिटायर होने के बाद भी आप देखिए 3 साल तक A.P. Mishra को एक्सटेंशन रहा। हालांकि अब जो नई सरकार है उनकी गोटी अब फिट नहीं हो पाई, तो लिहाजा उन्होंने अब पद से मुक्त होना ही बेहतर समझा। जी।
शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए अनुराग। और इस वक्त एक बड़ी खबर है लखनऊ से, दिलचस्प खबर है। मुलायम सिंह के बेटे प्रतीक यादव और बहू अपर्णा यादव ने आज सीएम आदित्यनाथ योगी से मुलाकात की है। अपर्णा और प्रतीक वीआईपी गेस्ट हाउस में सीएम से मिलने पहुंचे थे। हालांकि इस मुलाकात की वजह क्या थी और मीटिंग में किस मसले पर बात हुई, ये अभी साफ नहीं हुआ है। लखनऊ कैंट से चुनाव हार चुकी हैं अपर्णा यादव, लेकिन उन्होंने कहा था कि हम समाज सेवा जारी रखेंगे। सामाजिक कार्यों में दिलचस्पी रही है अपर्णा यादव की और प्रतीक यादव का अपना बिजनेस रहा है। लेकिन अब प्रतीक यादव और अपर्णा यादव दोनों ने एक साथ जाकर मुख्यमंत्री से वीआईपी गेस्ट हाउस में मुलाकात की है। तो एक तरफ जहां योगी एक्शन में हैं, तो वहीं एक बेहद हैरान करने वाली खबर लखनऊ से आ रही है। लखनऊ में मोहनलालगंज के पास चलती ट्रेन में एक गैंगरेप पीड़ित को तेजाब पिलाने की घटना सामने आई है। ये बताया जा रहा है कि पीड़ित महिला रायबरेली से लखनऊ आ रही थी। रास्ते में ट्रेन में कुछ बदमाशों ने पीड़िता को तेजाब पिला दिया। महिला को ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करवाया गया है।
नीरज मिश्रा हमारे संवाददाता हमारे साथ हैं। नीरज, ये खबर पूरी क्या है? गैंगरेप की बात कही जा रही है, फिर तेजाब पिलाने की भी बात कही जा रही है, और इस खबर पर अभी तक क्या कार्रवाई हुई है?
देखिए, पूरा मामला 2008 का है। 2008 में महिला के साथ रायबरेली में गैंगरेप और इसके ऊपर तेजाब फेंकने की वारदात हुई थी और उसके बाद से ये लखनऊ में एक संस्था में काम कर रही थी और कल जब ये गंगा गोमती एक्सप्रेस से लखनऊ आ रही थी कि तभी मोहनलालगंज में दो बदमाशों ने इसके साथ अभद्रता की, इसको धमकी दी और इसे तेजाब भी पिलाने की कोशिश की। तो काफी ये महिला जख्मी हो गई और काफी इसकी तबीयत खराब हो गई। तो ये चार बाग स्टेशन पे इसे उतारा गया और यहाँ से इसको ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया गया। फिलहाल अभी महिला ने बयान तो नहीं दिया है क्योंकि उसकी हालत खराब है, लेकिन पुलिस ने दो अज्ञात लोगों पर इस पूरे मामले में मुकदमा दर्ज कर दिया है। ये माना जा रहा है ये वही लोग हो सकते हैं जिन्होंने महिला के साथ दुष्कर्म किया था पूर्व में और उन्हीं से इनका मुकदमा भी चल रहा था।
जी, शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए नीरज।